दोस्तों, अभी अभी कुछ देर पहले Indian Oil की तरफ से दो काफी बड़ी न्यूज निकल के आ रही हैं। साथ ही साथ में कंपनी ने यहाँ पे जो है अपने डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट को लेके भी एक अपडेट शेयर किया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों, Indian Oil की पहली न्यूज़ की बात कर लेते हैं। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। Indian Oil यहाँ पे टॉप बिडर बन गया है रिलायंस की केजी गैस के ऑक्शन के अंदर में, और ये पहली बार नहीं हो रहा है। लास्ट टाइम में भी यहाँ पे Indian Oil ने बिड किया था एंड लास्ट टाइम भी Indian Oil यहाँ पे टॉप बिडर था रिलायंस की केजी गैस के ऑक्शन के अंदर में। और ये अब लगातार दूसरी बार हुआ है कि Indian Oil यहाँ पे टॉप बिडर है रिलायंस की केजी गैस के ऑक्शन के अंदर में। पूरी डिटेल्स के लिए यहाँ पे मैंने आर्टिकल लगा दिया है, उसके नीचे आप सारी डिटेल्स यहाँ पे पढ़ सकते हो। और ये स्पेसिफिक ये जो न्यूज़ है ये Indian Oil के शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ साबित हो सकती है एंड स्टॉक के अंदर में भी इसकी वजह से थोड़ा सा पॉजिटिविटी हमें आता हुआ देखने को मिल सकता है। अब आइए Indian Oil की यहाँ पे डिविडेंड की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को याद होगा कि कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया था तीन रुपए का, जो कि तीस परसेंट इसकी फेस वैल्यू का था। ये जो फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया गया था मई के मंथ के अंदर में किया गया था और इसकी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी थी। काफी ज्यादा लोगों के मन में क्वेश्चन था कि ये डिविडेंड हमें कब मिलेगा, ये डिविडेंड हमारे बैंक अकाउंट के अंदर कब तक क्रेडिट हो जाएगा। तो इसको लेके एक छोटी सी न्यूज निकल के आ रही है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आईओसी की डिविडेंड 2023 की जो पेमेंट डेट है वो अभी तक अनाउंस नहीं करी गई है, बट यहाँ पे कंपनी ने एक अनाउंसमेंट किया है कि जो एलिजिबल शेयर होल्डर्स होंगे, यानी कि रिकॉर्ड डेट से पहले पहले जिन लोगों ने भी शेयर्स को परचेस किया होगा उनको यहाँ पे यहाँ पे डिविडेंड जो है तीस दिन के अंदर में दे दिया जाएगा। और ये तीस दिन कब से स्टार्ट होंगे, जो कंपनी की एजीएम होगी यानी कि एनुअल जनरल मीटिंग होगी उसके अंदर में यहाँ पे रिकॉर्ड डेट अनाउंस करी जाएगी एंड रिकॉर्ड डेट के बाद तीस दिन के अंदर में जो डिविडेंड है आप लोगों के बैंक अकाउंट के अंदर में क्रेडिट कर दिया जाएगा। आइए अब बात कर लेते हैं एक और न्यूज़ की जो कि यहाँ पे Indian Oil की तरफ से निकल के आ रही है। ये वाली न्यूज़ थोड़ी सी आप कह सकते हो काफी इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ रही है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक सजेशन दिया है ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को, चाहे यहाँ पे आप लोग बात करें भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन की, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन की, इन सबको गवर्नमेंट ने एक सजेशन दिया है कि आप लोग जो अपने ऑयल प्राइजेस हैं यानी कि जो पेट्रोल पंप्स पे आपके पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस हैं उनको थोड़ा सा रिड्यूस करें। सिर्फ अपने प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में मत सोचिए, यहाँ पे पूरे इकोनॉमी को किस तरह से चलाना है उस बारे में भी थोड़ा सोचिए एंड आपके जो यहाँ पे जो ऑयल प्राइसेस है उनको थोड़ा सा रिड्यूस कीजिए ताकि यहाँ पे इकोनॉमी में भी थोड़ा सा हमें जो है रिलीफ देखने को मिल जाए। सीधा सा गवर्नमेंट ने ये कहा है कि सिर्फ अपनी प्रॉफिटेबिलिटी पे आप लोग ध्यान मत दीजिए, थोड़े फ्यूल प्राइसेस को कम कीजिए। बेशक आप लोग एक दो क्वार्टर के अंदर में अपनी प्रॉफिटेबिलिटी रिपोर्ट ना कीजिए, बट यहाँ इतना फ्यूल प्राइस थोड़ा कम कीजिए ताकि ये जो नॉर्मल पब्लिक है इनके लिए थोड़ा सा अफोर्डेबल कैटेगरी के अंदर में वापस से फ्यूल प्राइस आ पाए। तो ये भी एक काफी बड़ी न्यूज निकल के आ रही है। और अगर ऐसा होता है यानी कि ऑयल कंपनीज इस बात को थोड़ा भी फॉलो करती है और ऑयल प्राइसेस को कट करना स्टार्ट कर देती है तो सीधी सी बात है रेवेन्यू के ऊपर में इफेक्ट आएगा, टोटल कंपनीज की वैल्यूएशन कम होगी, साथ ही साथ में कंपनीज के प्रॉफिट्स भी हमें डिक्रीज होते हुए देखने को मिलेंगे, जिनका सा, जिसका सीधा सा रिजल्ट यहाँ पे इनके शेयर प्राइसेस के अंदर हमें आता हुआ देखने को मिलेगा। और अगर ये चीज होती है तो डेफिनेटली इनके जो स्टॉक प्राइसेस है वो आने वाले टाइम के अंदर में पांच से सात परसेंट और करेक्ट होते हुए हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। अभी जो क्वार्टर के रिजल्ट रिजल्ट्स आएंगे, क्वार्टर वन का रिजल्ट आएगा, उसको एक बार ध्यान से देखिएगा। अगर कंपनीज ने आप लोगों ने देखा कि उनकी प्रॉफिटेबिलिटी कम हुई है, साथ ही साथ में आप लोगों को ये भी दिख रहा है कि मार्केट के अंदर फ्यूल प्राइसेस भी डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रहे हैं, तो आप थोड़ा सा नजर बना के रखिएगा इस चीज के ऊपर में, ताकि आप एक परफेक्ट एग्जिट ले पाए अगर यहाँ पे लेने की जरूरत पड़ी इन कंपनीज के अंदर में। बाकी आज की वीडियो के अंदर इतना ही, यही दो बड़ी न्यूज निकल के आ रही थी, साथ ही साथ में डिविडेंड का अपडेट आ रहा था जो मुझे शेयर करना था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.